तो आज मैं आपको इसी पोर्टल पर टोटेरल देने वालों की इस पोर्टल को कौन-कौन सी सर्विसेस अवालबल हैं, किस तरीके से आपको अपनी डीटेल को चेक करना है, कोई भी नमबर अगर आपको बंग कराना है, तो किस तरीके से उसे आपको रिपोर्ट करना है, चली टाइप करना है। टाइपकोव.dgtelecom.gov.in वेबसाइट पर आएंगे तो वेबसाइट का इंटरफेस आपके सामने कुछ इस तरीके का आएगा यहाँ पर आप अपने मुबाइल नमबर को फिल करके डेटेल को चेक कर सकते हैं तो यहाँ पर detail को आपको कैसे चेक करना है इसको बताने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इस portal पर कौन कौन सी आपको facility मिलने वाली है इसके लिए page में आपको नीचे के तरफ आना है नीचे के तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते है Telecom Analytics for Fraud Management and Consumer Protection के लिए एप पोर्टल लाए गया है यहाँ पर इस पोर्टल पर आप खुद से ही तो detail को चेकी कर सकते हैं कि आपके name से कितने sim card चल रहे हैं और यहाँ पर यह पोर्टल खुद भी आपको notification देता है जब भी आपके name से 9 से ज़्यादा sim card हो जाते हैं यानि कि एक ID proof पर अगर 9 sim card ले जाते हैं तो automatically एप पोर्टल आपको notification देता है क्योंकि इतने ज़्यादा sim card की किसी को भी ज़रूरत नहीं होती है आपका हो गया आपके family member 2-3 sim card जायद है सभी लोग इतने ही sim card लेते हैं जो भी यूजर है notification मिले के बाद में इस portal पर आ करके यहाँ पर सभी detail को देख सकता है अगर कोई भी number उसको लगता है यह मेरा नहीं है तो यहाँ पर report करने का option लिता है वो login करके report भी कर सकता है report करने के बाद में आपकी उस report पर क्या action लिया गया है उसका status भी आप दुबारा से यहाँ पर login करके चेक कर सकते हैं इसके लिए आपको उपर की तरफी आना है और यहाँ पर आपको अपना mobile number फिल करना है इसके बाद में send OTP के option पे click करना है तो अब आपके mobile phone पर verification के लिए एक one time password send किया गया है जिसको आपको यहाँ पर फिल कर लेना है और validate के option पे click कर देना है OTP से verification होते ही आपके सामने एक task board डिस्पले होता है जहाँ पर आप देखेंगे कि आपके ID proof पर जितने भी SIM card चल रहे हैं उन सभी की list आपको दिखाए गई है यहाँ पर आपको सभी number को verify करना है आपको ensure करना है जो भी number आपने ले हैं वही आपको यहाँ पर दिखाएगे तो यहाँ पर आपको क्यों वही number अगर दिखाए जाते हैं जो कि आप use कर रहे हैं तब आपको यहाँ पर कोई भी action लेने की जरुरत नहीं है अगर कोई भी नमबर ऐसा आपको यहाँ पर दिखाई जे रहा है जो आपने नहीं लिया है या फिर आपकी जान में वो नमबर नहीं है या फिर आपने ही वो नमबर पहले लिया था और अब उस नमबर को आप इस्तमाल नहीं कर रहा है फिर भी यहाँ पर वो number आपका 100 हो रहा है तो यहाँ पर आपको report करने का option दिया गया है यहाँ पर आप report कर सकते हैं पर किसी भी mobile number को report करने के लिए उस mobile number के आगे जो tick करने का option दिया गया है इस पर आपको click करके select करना है इसके बाद में यहाँ पर report करने के तीन option दिये गए है जहाँ पर आपको पहला option दिये गए this is not my number तो यहाँ पर अगर आपका number यह नहीं है आप इस number के बारे में कुछ भी नहीं जानते है तो यहाँ पर आपको first option पे click करना है और यहाँ पर जो second option दिया गए है not required का इस option को तब आपको select करना है जब आपने पहले कभी भी sim card को लिया था और वरत्मान में आप उस number को इस्तमाल नहीं करते हैं और आप चाहते हैं कि आपके ID card से यह remove हो जाए तब आपको यहाँ पर not required के option को select करना है तो यहाँ पर जो भी reason है उसको select करने के बाद में इस number से आपका कोई भी लेना देना नहीं है रिपोर्ट करने के लिए यहाँ पर report के option पर ही click कर देना है report के option पर ही click करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो request है दर्ज हो चुकी है आपके सामने आपका complaint number जड़ेट हो करके आ चुका है यहाँ पर जो ticket number आपको दिया गया है इस ticket number को आपको कहीं पर भी note करके रख लेना है अब आपको कुछ भी करने की जरुरत नहीं है आपने अपनी तरफ से government को यह भॉंट कर दिया है कि यह मेरा number नहीं है आपको track करना हो कि आपकी application का क्या status है government की तरफ से क्या action लिया गया है तो यहाँ पर track का जो option दिया गया है इसमें आ करके आपको यहाँ पर जो tracking number अभी दिया गया था उसे ही फिल्क कर देना है और track के option पर क्लिक करना है क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि वर्तमार में आपका जो भी tracking status होगा डिस्प्ले हो जाएगा जैसा कि मैंने अभी इसको फिल्किया है तो आप यहाँ पर देखेंगे अभी हमारी जो application है पेंडिंग देखेंगे